वक्त वक्त की बात होती है। एक वो दौर था जब Lalu Prasad Yadav अखिलेश को अपना दामाद बनाने के लिए मुलायम के पीछे पीछे चला करते थे। अखिलेश की बारात लालू के घर जानी लगभग तय हो चुकी थी, मगर तभी अखिलेश को एक सीधी साधी पहाड़ी लड़की से मोहब्बत हो जाती है और पूरे देश की सियासत को अपने चरखा दांव में 180 डिग्री घुमा देने वाले मुलायम सिंह यादव अपने ही घर में धोबी पछाड़ के शिकार हो जाते हैं। अखिलेश और डिंपल की शादी ही नहीं होती है, सब कुछ बदल जाता है, माने जीरो से 360 बदल जाता है। कल्पना ही नहीं कर सकता था कोई कि जो अखिलेश Lalu Prasad Yadav के दामाद बनने वाले थे वो अखिलेश आगे जाके Lalu Prasad Yadav के समधी बन जाएंगे। क्या हुआ? धक्का लगा। Lalu Prasad Yadav के समधी Akhilesh Yadav, माने उम्र तो देख के लगती नहीं है, Akhilesh Yadav Lalu Prasad Yadav के समधी कैसे हो सकते हैं? चिंता मत करिए, पहेली सुलझाने के लिए हम बैठे हैं ना, तभी तो आपके सामने आए हैं। Lalu Prasad Yadav और Akhilesh Yadav के बीच का रिश्ता समधी का रिश्ता है और कैसे बना ये समझिए, जरा दिमाग खोल लीजिएगा, क्योंकि ये भारत का परिवार है और सियासत का परिवार है। सियासत में भी Lalu Prasad Yadav और मुलायम सिंह यादव का परिवार है, जिनसे ज्यादा जुड़ा हुआ सियासी परिवार आपको इस देश की सियासत में कहीं नहीं मिलेगा। तो अब जरा दिमाग खोलिएगा और रिश्तों को समझते चलिएगा। मुलायम सिंह यादव के भाई थे रतन सिंह यादव। क्या नाम था? रतन सिंह यादव। रतन सिंह यादव के बेटे थे रणवीर सिंह यादव। मुलायम सिंह यादव के बेटे हैं Akhilesh Yadav. मुलायम के भाई के बेटे रणवीर सिंह यादव, मुलायम के बेटे Akhilesh Yadav, यानी अखिलेश और रणवीर हुए भाई भाई। समझ में आ गया? अखिलेश और रणवीर सिंह हुए भाई भाई। रणवीर सिंह के बेटे हैं तेज प्रताप सिंह। रणवीर सिंह के बेटे हैं तेज प्रताप सिंह। जिन तेज प्रताप सिंह की शादी हुई है Lalu Prasad Yadav की सबसे छोटी बेटी राज्य लक्ष्मी के साथ। अब अगर भाई की बेटी की शादी हुई है तो भाई का चाचा समधी ही कहलाता है। और चाचा छोड़ भी दीजिए, असल में हुआ क्या, शादी के पहले Lalu Prasad Yadav की छोटी बेटी राज्यलक्ष्मी और तेज प्रताप की शादी के पहले रणवीर सिंह की आकस्मिक दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है, जिसके बाद विवाहोत्सव में तमाम जो पारिवारिक मंगलिक कार्यक्रम संपादित किए जाते हैं वो उसमें पिता की भूमिका कौन निभाएगा, इसको लेकर असमंजस की स्थिति पैदा हो गई थी। तो विवाह कार्यक्रम के दौरान भी Akhilesh Yadav ने ही तेज प्रताप की पिता की भूमिका निभाई थी और राज्य लक्ष्मी और तेज प्रताप की शादी में तमाम पिता वाले जो कार्य संपादित किए जाते हैं वो सभी कार्य Akhilesh Yadav ने ही संपादित किए थे। तो एक तरीके से आप समझ सकते हैं कि Akhilesh Yadav तेज प्रताप के पिता समान थे उस विवाहोत्सव में और ऐसे पद के हिसाब से भी। और उसी दिन से Akhilesh Yadav Lalu Prasad Yadav के समधी बन गए थे।
समझ में आया कहानी किस्सा? नहीं समझ में आया तो थोड़ा रिवाइंड करके देखेंगे, सारे रिश्ते समझ में आ जाएंगे। Video कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे ही दिलचस्प, अनसुने और अनकहे सियासी किस्से आपको Politics पे लगातार मिलते रहते हैं।